I know you told your friend you're not okay.
Hey guys, good morning, नमस्कार, की हालचाल। उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मैं आपका अपना दोस्त भूपेंद्र सिंह पहाड़ों से एक और नए फ्रेश और कमाल ब्लॉग में स्वागत करता हूँ आपका। तो सुबह के 7 बज रहे हैं दोस्तों, मैं जा रहा हूँ कसैली मार्केट को दूध पहुँचाने के लिए। लेकिन एक चीज़, पहाड़ों में आज सुबह से ही बारिश शुरू हो गई है। छाता वाता लेके मस्त जा रहा हूँ मैं। आज तो सुबह से ही बारिश शुरू हो गई है। करीब अभी 1 घंटा हो रहा है जो बारिश शुरू हो रही है। जब से सुबह जब मैं करीब 6 बजे उठा उस समय मौसम बन रहा था थोड़ा, घाटियों पर एकदम घना कोहरा छाया हुआ था और साथ में चिड़ियाओं की मस्त चहचहाट सुबह सुबह सुनाई दे रही थी। एक बार नज़ारे देख लीजिए, मैंने व्यू कैप्चर किया था अब जब सुबह मैं 6 बजे उठा। तो देखा फ्रेंड, सुबह जब मैं उठा उस समय तो माहौल ऐसा था और अब करीब 1 घंटा हो गया है तो बारिश शुरू हो गई है। तो ब्लॉग की शुरुआत ही कर लेते हैं, दिन की शुरुआत ही कर लेते हैं, देखते हैं आज क्या हो सकता है। अगर दिन भर ऐसे बारिश रही तो आज तो घर ही रुकना पड़ेगा और कुछ काम होंगे नहीं। तो देखते हैं दिन भर कैसा रहता है मौसम, कैसा रहता है दिन। तो शुरुआत ही कर लेते हैं आज के ब्लॉग की। तो फिलहाल तो इस बारिश में मैं चल लिया हूँ कसैली मार्केट को दूध पहुँचाने के लिए। मार्केट पर चलते हैं, उधर के नज़ारे कैसे बने हुए हैं वो आपके साथ शेयर करूँगा। तो फ्रेंड, सुबह से हो रही है इस बारिश के बीच मैं पहुंच गया हूं रोड पे। और आज तो आपको नज़ारों की बात भी नहीं कर सकता क्योंकि आप देख ही रहे होंगे सामने कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है, विजिबिलिटी एकदम जीरो है। पूरा घना कोहरा छाया हुआ है पहाड़ों पे और लगातार बारिश हो रही है। देखिए फ्रेंड, थोड़ी सी बारिश में देखिए रोडों में कितना पानी चलने लगा है। फ्रेंड, सुबह सुबह मॉर्निंग में कसैली मार्केट के हाल कुछ इस प्रकार हैं। चहल पहल शुरू है, हल्की हल्की चहल पहल है, ज़्यादा तो नहीं है क्योंकि वही लोग आ रहे हैं सुबह सुबह जो मार्केट में दूध देने के लिए आते हैं। और धीरे धीरे ना मार्केट की दुकानें भी खुलने लगी हैं, लेकिन बारिश तो लगातार हो रही है। तो फ्रेंड, मार्केट का हाल भी आप लोगों ने देख ही लिया है। सुबह का माहौल है मार्केट में भी। ज़्यादातर लोग तो सुबह सुबह मार्केट पे दूध पहुंचाने आते हैं क्योंकि लोगों का दुग्ध उत्पादन भी यहाँ पे रहता ही है, मैंने आपको पहले भी बताया है। बाकी धीरे धीरे दुकानें भी खुलने लगी हैं और लगता है मौसम दिन भर आज ऐसा ही रहेगा। तो फ्रेंड, मैं भी आ चुका हूँ कसैली मार्केट से घर की तरफ को दूध दूध दे के डेयरी में। तो ऐसे में रुकना भी सही नहीं है, बारिश लगातार बढ़ते जा रही है, बारिश का लग नहीं रहा है कि बारिश आज रुकेगी। तो टाइम से घर पहुँच जाएँ, घर पे आराम कर लेंगे और इधर उधर फंसने की भी ज़रूरत नहीं है ऐसे में, क्योंकि देख सकते हैं आप लगातार बारिश हो रही है पहाड़ों में।
रास्तों में भी ना धीरे धीरे देख सकते हैं आप, पानी भरने लगा है। तो फ्रेंड घर पे तो मैं पहुंच गया हूं और घर पे कन्नू लोग यहाँ पे रेडी हो रहे हैं और स्कूल को जा रहे हैं। मौसम का भी कुछ कह नहीं सकते, जब अलर्ट दिया था ना तब तो बारिश हो नहीं रही थी, अब लगातार बारिश हो रही है, कोई अलर्ट भी नहीं है और बच्चे लोग तो अपना रेडी होके चल दिए हैं स्कूल को। फ्रेंड अभी समय हो रहा है सुबह के 11:01। ये देखिए मैं थोड़ा सा बाहर आया हुआ था देखने की बारिश, बाहर कैसा मौसम बना हुआ है, लेकिन लगातार बारिश जारी है सुबह से ही। सुबह से ही आज बारिश शुरू हो गई है और अभी 11 बज गए हैं, अभी भी बारिश हो ही रही है। ये देखिए मौसम पूरे पहाड़ों में कोहरा छाया हुआ है और लगातार बारिश हो रही है। मौसम को देख के तो लग रहा है आज दिन भर बारिश ही होगी। अब देखते हैं कैसा बने रहता है मौसम दिन भर। फिलहाल मैं अभी तक लगा हुआ था वीडियो एडिटिंग के कार्य में और वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड हो रही है, ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक सपोर्ट ज़रूर करिएगा। बाकी मौसम के हाल तो आप देख ही रहे हैं कैसा मौसम बना हुआ है, कुछ भी नहीं दिख रहा है पहाड़ियों पे, बस कोहरा ही कोहरा और लगातार हो रही बारिश। नीचे हल्के खेत दिख रहे हैं, सामने तक नहीं दिखाई दे रहा है, उतना घना कोहरा छाया हुआ है घाटियों पे। फ्रेंड अभी समय हो रहा है दोपहर के करीब 1:30 बजे का और अभी ना मौसम बिल्कुल शांत है, यानी कि बारिश बंद हो गई है। और जो हमारे घर के ऊपर ये जंगल में पहाड़ी है ना, इस पर भी धीरे धीरे कोहरा फिर से आने लगा है। मौसम को देख के तो ऐसा लग रहा है थोड़ी देर जैसे बंद हुआ है मौसम, फिर से बारिश शुरू होने वाली है। एक थोड़े से पल के लिए राहत जैसी दी मौसम ने, यानी बारिश बंद होके। कल जिस प्रकार का मौसम था लग नहीं रहा था, जैसे शाम को मौसम थोड़ा खुला खुला था, लग नहीं रहा था कि सुबह से ही बारिश शुरू हो जाएगी। आज तो सुबह से ही एकदम खतरनाक वाली बारिश शुरू हो गई। अब आज देखते हैं दिन भर मौसम कैसा रहता है, कैसा साथ देता है। ऐसे में ना काम भी कुछ नहीं हो पाते, ना खेतों के काम, ना इधर उधर के कुछ काम, बस बैठे रहो घर में और कुछ हो नहीं सकता। बारिशों के दिन है, बारिशें भी होनी ही चाहिए। और बारिश होके ना आजकल पहाड़ों में वैसे ही चमक आ गई है, हरियाली बहुत बढ़ गई है आजकल पहाड़ों की। तो है नहीं दोस्तों, अभी जो समय हो रहा है शाम के 6:30, यानी कि 6:48 हो रहे हैं अभी। ये देखिए मैं भी अभी अभी उठ रहा हूँ, खाना वाना खा के करीब 2-3 बजे मैं सो गया था, अभी नींद खुल रही है। और बाहर मौसम देखूँ तो मौसम ऐसा ही बना हुआ है, एक बार आप लोगों को भी दिखा देता हूँ। दिन में मौसम थोड़ा सा ठीक हो गया था, उसके बाद दिन से ही मौसम ऐसा ही है, घाटियों पर घना कोहरा छाया हुआ है और कभी बारिश हो रही है कभी बंद हो रही है। अभी तो बारिश नहीं हो रही है, अभी बिल्कुल कोहरा वगैरह छाया हुआ है घाटियों पे। एक बार देख लीजिए नज़ारे।
तो फ्रेंड मौसम कैसा लगा देख लिया होगा। अभी भी पूरी घाटियों में कोहरा ही छाया हुआ है और आज बारिश भी हुई है अच्छी खासी। और अभी तो आप मौसम देख ही रहे हैं कैसा बना हुआ है। और आजकल ना पहाड़ों में ऐसा मौसम हो रहा है तो टूरिस्ट भी काफ़ी कम हो गया है, टूरिस्ट बिल्कुल ना के बराबर हो गया है। क्योंकि बाहर से जो आदमी यहाँ पर आते हैं घूमने के लिए उनको बारिशों में डर लगता है। वो लोग सोचते हैं कि कहीं लैंडस्लाइड ना हो जाए या और हादसा कुछ ना हो जाए, तो ऐसे में वो यहाँ आने पर डरते हैं। मेन जैसे मई जून का सीज़न रहता है तो उस समय तो काफ़ी भीड़ रहती है टूरिस्ट की, और जैसे ही ये जुलाई आ गया अब अगस्त ही लग जाता है तो बहुत कम हो चला है टूरिस्ट। और आप बताइए इस बीच में आप यहाँ पर आने वाले हैं या इस बीच में यहाँ पर आके आप चले गए हैं, वो आप हमें कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा। बाकी आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, ऐसी कोई बात नहीं होती है कि पहाड़ लैंडस्लाइड हो जाएगा या फिर ज़्यादा बारिशें होंगी पहाड़ों पर दिक्कतें हो जाएंगी। इतनी भी दिक्कतें नहीं होती है। अब एक बाहरी रूप से लोगों का मानना होता है कि पहाड़ों में ऐसा हो जाएगा, पहाड़ों में वैसा हो जाएगा, लेकिन जो पहाड़ों पर रहते हैं बरसों से पीढ़ी दर पीढ़ी यहाँ पर रहते आ रहे हैं, तो उन लोगों को अच्छे से पता रहता है कि कैसा मौसम होगा, कैसी बारिश होगी, लैंडस्लाइड होगा या नहीं होगा, कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है या कैसी कैसी सिचुएशन रहती है, ये सब उन लोगों को अच्छी तरह पता होता है। और इसलिए पहाड़ में रहने वाले लोग नहीं डरते हैं। खासकर हम भी अपनी बात करें तो हमको भी बिल्कुल डर नहीं लगता कि लैंडस्लाइड होगा, ये होगा, वो होगा, क्योंकि हम तो पुश्तों से हम यहाँ पर रह रहे हैं तो इतनी दिक्कतें नहीं होती हैं। बस लोगों का मानना होता है कि ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। बाकी ना आजकल का मौसम काफ़ी सुहावना होता है। आजकल जो हरियाली देखने को मिलती है सभी जगह, जो रौनक आजकल बनी रहती है पहाड़ों में, ऐसा कभी नहीं होता है। सिर्फ बारिशों के समय में ही ऐसी खूबसूरत पहाड़ों की देखने को मिलती है। तो आजकल के मौसम का तो जवाब ही नहीं है। आप लोगों को कैसा लग रहा है आजकल का मौसम, आप कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा। तो फाइनली दोस्तों पहाड़ों में पूरी तरह से अंधेरा हो चुका है और जो रात्रि के कीट पतंगे होते हैं उनकी आवाज़ें शुरू हो चुकी हैं। आप सुनिए, आपको आवाज़ सुनाई दे रही होगी। और धीरे धीरे घरों की लाइटें भी जलने लगी हैं। बाकी मौसम आप देख ही रहे होंगे, पूरी पहाड़ियों पर धुंध छाई हुई है, इसलिए कुछ भी दिखाई दे नहीं रहा है। तो मैं भी अपने घर के पास में ही आया हुआ था। यहाँ पे एक बांस का गठरा बनाया हुआ है। जो ये बांस का गठरा देख रहे हैं, ये मम्मी ने बनाया होगा तो यहीं पर रख दिया है। तो अभी मैं घर गया तो मम्मी मेरे को कह रही है कि उसको उठा ला, तो मैं इसको घर ले जाने के लिए आया हूँ। तो फाइनली फ्रेंड पहाड़ों पे आज के दिन की भी प्यारी सी शाम हो चली है और शाम को नज़ारे तो उतने खास कुछ दिख नहीं रहे हैं घाटियों पे, क्योंकि धुंध है। तो इसी खूबसूरत शाम के साथ ही दोस्तों आज के ब्लॉग को करते हैं एंड। तो आपसे मिलेंगे कल एक और नए फ्रेश ब्लॉग में। तो तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, ख्याल रखिएगा।